हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि सर्दियों के मौसम में bache ko badam किस तरह से खिलाना चाहिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि बादाम के ढेरों फ़ायदे होते हैं और बादाम की तासीर बहुत गर्म होती है, जिस वजह से अगर हम सर्दियों में अपने बच्चों को खिलाते हैं बादाम तो बच्चे को जल्दी सर्दी जकड़न नहीं होती है, बच्चे की इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है और बच्चा अंदर से बहुत हेल्दी हो जाता है। तो चलिए देखिए और उसके बाद देना स्टार्ट करिए। हम छः महीने के बच्चे को भी बादाम देना शुरू कर सकते हैं। उसके लिए एक बट्टा यहाँ पे लिया है, उस पर थोड़ा सा दूध डाला है मैंने और यहाँ पे हम बादाम को घिसेंगे। बादाम को घिस के देने के भी ढेरों फ़ायदे होते हैं। जब आपका बच्चा छः महीने का हो जाए तब आप उसको इस तरह से बादाम घिस कर दे सकती हैं। जैसे जैसे ये घिस रहा है, देखिए दूध का कलर चेंज हो रहा है क्योंकि बादाम इसमें मिक्स हो रहा है। और इस तरह से जब आप अपने छः महीने से आठ महीने तक के बच्चे को बादाम देंगी तो उससे बादाम जब बच्चे के शरीर में पहुंचेगा तो ढेरों फ़ायदे होंगे और इस तरह से देने से बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होगी निगलने में, आसानी से लिक्विड फॉर्म में बच्चा बादाम पी लेगा, खा लेगा, जो भी आप इसको कहिए। इसको फिर हम इस स्पून की हेल्प से इसमें कर लेंगे और इसी तरह से आप बच्चे को चटा सकती हैं या खिला सकती हैं जब तक आपका बच्चा सॉलिड फॉर्म में उसको ना ले पाए। और जो दूसरी चीज़ है उसमें हम bache ko badam भी दूसरी तरह से देंगे। इसमें एक कटोरी में मैंने दो बादाम डाला है, इसको रात भर भिगा कर रखना है। फिर उसके बाद सुबह मैंने इसको छील लिया है। अगर आप चाहें नहीं भिगाया है आपने तो भी आप तुरंत इसको चाकू से छील सकती हैं। फिर हम एक तवे को गर्म करेंगे और उसमें बादाम को डाल देंगे। उसके बाद एकदम थोड़ा सा देसी घी ले रही हूँ मैं, आप देखिए बहुत ही थोड़ा सा लेना है क्योंकि सिर्फ दो ही बादाम मैंने लिया है। अगर आपका बच्चा एक साल का है तो आप सिर्फ एक बादाम लेना और अगर दो साल का है तो आप दो ले सकते हैं। फिर इसको धीमी आंच पर थोड़ी देर तक आपको उलट पलट के इसको अच्छे से भूनना है। जब आप देखेंगे कि बादाम का कलर हल्का हल्का चेंज होने लगेगा तब आपको इसको हटा लेना है, गैस को ऑफ़ कर देना है। और उसके बाद अगर आपके बच्चे के दांत आ गए हैं अच्छे से, वो दो साल का है तो वो आराम से इसको सॉलिड भी खा लेगा और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है, बच्चे इसको आराम से खा लेते हैं। लेकिन अगर आपका बच्चा अभी एक साल का है, अभी उसके सारे दांत नहीं आए हैं, वो इसको आप ऐसे चबा कर नहीं खा सकता है, तो आप ये तरीका अपना सकती हैं जो मैं अभी बताने जा रही हूँ। अभी देखिए बादाम का कलर चेंज हो गया है। बस अब हम इसको इसकी फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको उतार लेंगे।
ये बादाम बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। अब अगर बच्चा बहुत छोटा है तो उसके लिए हम यहाँ पे एक खरल का इस्तेमाल करेंगे। खरल में हम दोनों बादाम डाल देंगे और उसके बाद इसको आप बहुत जल्दी ही तैयार कर लेंगी। ये दोनों बादाम इसमें डालने के बाद हम इसको थोड़ी देर तक आ, कूट लेंगे और इसका बहुत जल्दी से पाउडर बन जाता है, आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगेगी। ये देखिए तुरंत ही ये फूटने लगा है। इसी तरह से हम थोड़ा सा इसको क्रश करेंगे, आसानी से ये पाउडर बन जाएगा। इसको अगर आपका एक साल का बच्चा है तो आप वैसे ही दे सकती हैं और अगर आप चाहें तो इसको बच्चे की किसी फ्रूट प्यूरी में या वेजिटेबल प्यूरी में या किसी खीर में भी आप डाल सकती हैं, उसमें आसानी से ये गल जाएगा। और आप ज़्यादातर प्यूरी वगैरह बनाती हैं, आप उसको मिक्सर में ग्राइंड भी करेंगी तो वो अच्छे से एकदम पेस्ट बन जाएगा और आपका बच्चा आसानी से उसको खा लेगा, उसको बादाम के ढेरों फ़ायदे भी पहुंच जाएंगे। सर्दियों के मौसम में ये दो तरीके बहुत ही अच्छे हैं। इन दोनों में से आपका बच्चा जिस एज में है उस तरह से आप बादाम ज़रूर दीजिए, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है।